तो गाइस काफ़ी बार होता ये है कि हम लोग अपने फ़ोन को बहुत ही ज़्यादा केयरलेसली यूज़ करते हैं। अब ऐसे में हम लोग अपने फ़ोन में कभी अपने फ़ोन के password को भूल जाते हैं, कभी अनलॉक password को भूल जाते हैं, या फिर कभी हम लोग किसी आईडी को भूल जाते हैं, या फिर किसी और चीज़ के password को भूल जाते हैं। तो ऐसे में बहुत बार हम लोगों को देखने के लिए मिलता है कि हम लोग अपने gmail id को ही भूल जाते हैं। तो गाइज़ अगर आप लोग अपने प्राइमरी gmail id को भूल गए हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपने gmail id को रिकवर कर सकते हैं। तो गाइज़ बिना टाइम को वेस्ट किए हुए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को यूट्यूब ऐप को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर यूट्यूब ऐप से ही मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि गाइज हम लोग बहुत सारे अलग अलग ब्रांड्स के फ़ोन यूज़ करते हैं, तो ऐसे में हर के फ़ोन में अलग अलग सेटिंग होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर यूट्यूब को चूज़ किया है। अब यहाँ पर आप लोगों को टॉप राइट कॉर्नर में आईडी का ऑप्शन दिखेगा, यानी कि अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों को थर्ड नंबर पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा ऐड अकाउंट का, आप लोगों को इस पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप लोग password देंगे या फिर बायोमेट्रिक स्कैन करेंगे, आप लोगों को यहाँ पर लॉग इन इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। सिंपली से आप लोगों को करना यह है कि फॉरगॉट ईमेल पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों से पूछा जा रहा है यहाँ पर कि आप लोग जो आईडी को भूल गए हैं उसमें कौन से नंबर को आप लोगों ने ऐड करके रखा है, तो उस नंबर को आप लोगों को यहाँ पर दे देना है। तो जैसे ही आप लोग इस नंबर को देंगे, आप लोगों को यहाँ से नेक्स्ट करना है। अब जैसे ही आप लोग नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ से आप लोगों से आपका नाम पूछा जा रहा है, तो यहाँ से फर्स्ट नेम और लास्ट नेम देकर आप लोग आगे बढ़ेंगे। अब गाइस जैसे ही आप लोग यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि गेट वेरिफिकेशन कोड। अब जिस भी नंबर को आप लोगों ने ऐड किया था यहाँ पर, उस नंबर पर एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। तो यहाँ से हम लोग सेंड पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम लोग सेंड पर क्लिक करेंगे, आप लोगों के उस नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। आप लोगों को सिंपली सा उस ओटीपी को यहाँ पर दे देना है। अब जैसे ही आप लोग इस ओटीपी को देंगे, यहाँ से आप लोग नेक्स्ट करेंगे। तो गाइस यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि मैंने कितनी आसानी से अपने gmail id को रिकवर कर लिया है। अब यहाँ से अगर आप लोगों को अपने आईडी का password याद है तो आप लोग इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग password भी भूल गए हैं तो आप लोग यहाँ से वीडियो को कंटिन्यू करें। आप लोग यहाँ से सिंपली से क्लिक करेंगे फॉरगेट password पर, और जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे आप लोगों को यहाँ पर क्रिएट password का ऑप्शन दे दिया गया है। आप लोग यहाँ से अपने न्यू password को बनाकर अपने gmail id को लॉगिन कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो और चैनल का कंटेंट पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.